ओम शान्तिम हम सभी इस अंसार में सबसे अधिक भाग्यवान है बाबा की ओर देखकर जरत सच्चे दिल से कहें बाबा आपने मुझे सब कुछ दिया आपको पाकर हम संतुस्थ हो गए आपको पाने के बाद और कुछ भी पाना सेश नहीं रहा सचमच भगवान हमारा परंपिता परंशिक्षक और परंशद्गुरु बनकर आया कितना बड़ा भाग्य है स्वें भगवान हमें पढ़ाने के लिए आ गया और इतना ही नहीं उसने आकर हमारा सच्चा साथ निभाया वो आकर हमारा खुदा दोस्त बन गया सदा साथ निभाने वाला दोस्त आवशकता में साथ देने वाला दोस्त केवल कहने का दोस्त नहीं जब भी बुलाओ आ जाता है ऐसा दोस्त पन्तु याद रखेंगे दोस्ती हमेशा ही दोनोर से हुआ करती है वो हमसे दोस्ती निभाने आया है तो हमें भी उनसे दोस्ती निभानी है दोस्ती में सर उपर थम होता है दो सच्चे दिलों का मिलन हमारे दोनों के सच्चे दिल हो, पवित्र दिल हो, हमारा खुदा दोस्त पवित्रता का सागर है, हम भी परम पवित्र हो जाएं, तो दोनों के सच्चे दिल मिल जाएं, और ये दोस्ती everlasting हो जाएं, सदा सदा के लिए हो जाएं, द्वापर्यू के बाद भी ये दोस्ती चलती रहे, तो विचार करें, क्या हम ऐसे सचे दिल वाले हैं दोस्ती उन्हे में होती है, जिनके विचार समान हो बाबा के विचार बेहद के महान हम अपने विचारों को चेक करें, हमारे विचार भी वैसे ही है वो कल्यानकारी हम भी कल्यानकारी है वो सत्यम सिवं सुन्दरम हम भी सत्यम सिवं सुन्दरम है वो सब को देने वाला वो सब के लिए सुब जिन तक क्या हम भी वैसे ही है ऐसे ही अनेक महनविचार बाबा के है एक के बहुत महनविचार हो दूसरे के बहुत छोटे एक निश्वार्थ हो, दूसरे में स्वार्थ भरा हो, तो दोस्ती कैसे टिकेगी, तो आईए, हम इस दोस्ती को everlasting बनाने के लिए, विचारों का मिलन करें, और साथ साथ, उसने हमारा आवान किया बच्छे, मेरे इस महान कर्तव में मेरे साथ ही बन जाओ, तो बस हम लगा दें अपना सब कुछ, उसके महान कर्तव्यों में और वो भी लगा देगा अपना सब कुछ, हमारे लिए ये हो जाएगी बहुत सुन्दर समानता, तो आईए, इस खुदा दोस्त का संपोर्ण लाव उठाएं, घूमने चलें, तो दोस्त के साथ खाएं, तो दोस्त के साथ ऐसा पक्का प्यार हो जाए, कि उसके अलावा हम रहे ही न पाएं, तो अनुभव होगा, कोई भी कटनाई आए, बस उसे याद कर लेना, आजाओ, मन भारी हो, उसे सुना देना, अकेला पनफील हो, उसके साथ हो लेना, तो ये दोस्ती जीवन को परमानंद स भर देगी, आईए, बाबा को अपना दोस्त बना लो, ऐसा दोस्त, जो चारो युगों में कभी नहीं मिलता, कोई सुने, तो वंडर खाएगा, उसके नैन खुले के खुले रह जाएं, भगवान इनका दोस्त बन गया, वहाँ इनके भाग्ये, तो आज सारा दिन इस नसे म रहेंगे, मेरे जैसा भग्यवान कोई नहीं, क्योंकि स्वयम भगवान मेरा दोस्त बन गया है, और बार बार उसको अपने पास बुलाएंगे, उसका हाथ पकड़ कर सैद करेंगे, उससे बाते करेंगे, अपने मन के सारे बोज उसे देंगे, कहीं कोई काम भारी हो जाए, तो हजार बुजाओं सहित उसका आवान करेंगे, और कहेंगे आओ, थोड़ा काम तुम करो, थोड़ा हम करेंगे, इस तरह है आज सारा दिन, खुदा की दोस्ती को एंजोय करेंगे, इसके भिन भिन अनुहव सारा दिन करते रहेंगे, तो आप सब को बहुत बहुत थैंक् ओम श्यांती